ये सर भी कितना दर्द हो रहा है, अभी पूरा खाना बनाना पड़ा है।
बहू, ओ बहू।
जी माँ जी।
अरे बहू, तेरी तबीयत खराब है तो तू क्यों काम कर रही है? जा अपने कमरे में आराम कर, मैं बना दूँगी खाना।
पर मम्मी जी, मेरे रहते हुए आप खाना कैसे बनाओगे? अच्छा लगता है क्या?
अरे तू भी किस दुनिया में जीती है? इसमें अच्छा लगने का क्या है? मैं कोई बीमार हूँ क्या? हाथ पैर मेरे अच्छे भले तो चलते हैं, और कौन सा तू मुझसे रोज रोज काम करवाती है? आज तेरी तबीयत ठीक नहीं है तो मैं ही बना देती हूँ खाना। चल जा।
ठीक है मम्मी जी।
ये बहू भी ना जरा सा अपने ऊपर ध्यान नहीं देती है। बीमार है तो भी काम पे काम किए जा रही है। एक सबकी बहुएँ देखती हैं कि काम ही नहीं करती, और एक मेरी बहू है कि बीमार है तब भी काम ही किए जा रही है। मैं इस पे ध्यान नहीं दूँ तो भगवान जाने क्या हो इसका।
अरे मम्मी, तुम किचन में क्या कर रही हो?
किचन में खाना बना रही हूँ, और क्या करूँगी?
पर माँ, तुम क्यों खाना बना रही हो? तुम्हारी बहू कहाँ गई? आराम फरमा रही है क्या महारानी?
अरे नहीं बेटा, कैसी बात कर रहा है तू? कितना काम तो करती है बहू। आज उसकी तबीयत खराब है तो इसलिए मैंने बोला आराम कर ले, मैं बना लेती हूँ खाना। और हाँ तू जा, बहू से पूछ के दवाई ला दे।
ठीक है माँ, मैं उससे पूछ लेता हूँ, क्या प्रॉब्लम है, फिर दवाई ला कर देता हूँ।
प्रणाम माँ जी।
खुश रहे बहू, और तेरी तबीयत कैसी है? आ बैठ।
बैठूँगी नहीं मम्मी जी, आपके बेटे को पास्ता चाहिए, वही बनाने जा रही हूँ।
अरे तेरी तबीयत खराब है ना, आज किचन में कोई काम नहीं करेगी। आज तू आराम कर ले, अच्छे से ठीक हो जा, आज का काम मैं कर लूँगी।
मम्मी जी, आपको तो पता ही है ना कि ये मेरे हाथों के अलावा किसी के हाथ का पास्ता नहीं खाएँगे, इसीलिए बनाने जा रही थी।
और तबीयत पूछा ना मैंने, कैसी है तेरी तबीयत?
ठीक है माँ जी, कल से आराम है थोड़ा।
ठीक है, जा फिर आराम से बना लेना। और हाँ बाकी कोई काम मत करने लग जाना, मैं कर लूँगी आज काम, तू आज भर और आराम कर ले। और कोई ज़रूरत लगे तो मुझे आवाज़ दे देना, यहीं बैठी हूँ।
Thank you माँ जी। ज़रूर मैंने पिछले जन्म में कुछ अच्छे काम किए होंगे जो मुझे आपकी जैसी सासू माँ मिली है।
चल चल, अब ज़्यादा मक्खन मत लगा।
अरे स्वाति, कहाँ मर गई? अरे बन गया पास्ता, जल्दी ला, मैं लेट हो रहा हूँ।
क्या हो गया इस लड़के को, कहाँ से सीखता है ये सब? एक तो बेचारी बहू इतनी बीमारी में भी इसके लिए पास्ता बना रही है और ऊपर से ये ऐसी हरकतें कर रहा है। अरे ये कौन सा तरीका है अपनी पत्नी से बात करने का, वो भी इस बीमारी की हालत में। अरे वो मशीन है क्या कि किचन में गई और पास्ता बन गया? ये बनाने में टाइम लगता है। ये हमेशा मेरे पीठ पीछे भी ऐसे ही बात करता होगा क्या अपनी पत्नी से? पागल हो गया है सच में ये।
अरे मम्मी जी कहाँ चली गई? मम्मी जी?
अरे बहू, इधर हूँ मैं। कुछ काम था, क्यों ढूंढ रही थी मुझे?
मम्मी जी, आप बाज़ार से आ गई क्या?
नहीं तो जाने वाली हूँ शाम तक। तुझे भी कुछ चाहिए क्या बाज़ार से? बता दे, ला दूँगी मैं।
मम्मी जी, मुझे भी आपके साथ बाज़ार जाना था। मुझे कुछ अपने लिए चीज़ें भी लेनी थी और साथ में मैंने बहुत दिनों से बाहर का कुछ खाया नहीं। कुछ खाने का भी मन कर रहा है तो आपके साथ चलूँगी तो खा भी लूँगी।
अच्छा अच्छा बहुत ही बढ़िया। पहली बार तो तूने अपने लिए कुछ सोचा है। तेरी इच्छा हो रही तो चल, थोड़ी देर से चलती हूँ, जब तक तू भी अपने काम निपटा ले। आज सास बहू मौज करेंगे। <laughs>
ठीक है मम्मी जी। चले मम्मी जी?
हाँ बहू, चल।
अरे, आज तुम दोनों सास बहू कहाँ जा रही हो?
बाज़ार जा रही हूँ बेटा, और बहू को भी कुछ सामान लेना था तो वो भी जा रही है। और सोच रही हूँ बहुत दिनों से बाहर का हम कुछ खाए नहीं तो हम दोनों बाहर से खा कर भी आएँगे। तुझे भी कुछ खाना हो तो बता दे, ले आऊँगी।
हाँ माँ, खाना तो था, पर मैं भी साथ में ही चलूँगा। लाने में मज़ा नहीं आता है। मेरे एक दो दोस्त हैं, वो भी बोल रहे थे चलने के लिए तो मैं उनको भी बुला लेता हूँ। ठीक है, आप लोग चलो, मैं वहीं पहुँचता हूँ।
ठीक है बेटा, इंतज़ार करेंगे तेरा, जल्दी आना, लेट मत करना।
हाँ माँ, जल्दी आ जाऊँगा।
इसके यहाँ का चाट तो बहुत टेस्टी है बहू, खा ले जी भर के।
हाँ हाँ माँ जी, आप सही कह रही हैं।
प्रिया, ये क्या किया तूने? सारा का सारा खाना गिरा दिया मेरे ऊपर। गवार कहीं की। अरे अगर तुझे खाना नहीं आता तो बाहर आती क्यों है खाना खाने? घर में ही सही है तू किचन में। गवार कहीं की अनपढ़।
चल बहू घर चल।
सॉरी जी।
बहू, ये राहुल को क्या हो गया है? पहले तो तुझे घर पर सिर्फ़ डांटा था और आज अपने चार दोस्तों के बीच तेरी ऐसी इंसल्ट की और एक तू है। सॉरी बोल दी। अरे तूने सॉरी क्यों बोला? तूने जानबूझकर खाना गिराया था क्या? बोल नहीं सकती थी कि गलती से गिर गया। देख बहू, तुझे समझा देती हूँ, तू जितना ही उसकी बातें सुनेगी सहेगी ना, उतनी ही उसकी हिम्मत और बढ़ती जाएगी। भले ही वो मेरा बेटा है, लेकिन आजकल वो तेरे साथ बहुत गलत व्यवहार कर रहा है। आने दे आज उसे, आज तो मैं उसे छोड़ने वाली नहीं हूँ।
नहीं नहीं माँ जी, ऐसी कोई बात नहीं है। थोड़ा बहुत तो चलता है ना पति पत्नी में। और माँ जी, अगर आप मुझे सच में अपनी बेटी मानती हैं ना तो आप इनको कुछ मत बोलिएगा, नहीं तो इनका भी मूड खराब हो जाएगा। थोड़ा बहुत तो चलता ही रहता है।
अरे ये क्या बात हुई? ना खुद तू कुछ बोलती है ना मुझे बोलने देती है। तेरी मर्ज़ी बहू, मैं तुझे कह देती हूँ, एक दिन तू बहुत पछताएगी।
इतनी अच्छी बीवी मिली है, लेकिन इस गधे को जरा इज्जत नहीं है बेचारे की।
प्रिया, क्या है ये सब?
क्या हुआ जी?
तुमको दिखाई नहीं देता क्या कि क्या हालत बना रखी है कमरे की? अरे तुम्हारे हाथ पैर चलते भी हैं नहीं? करती क्या हो सारा दिन तुम घर में? और मैंने मेरे कपड़ों में प्रेस करने के लिए बोला था ना, अभी तक नहीं हुआ ना तुमसे? मुझे बाहर जाना है कल मीटिंग के लिए, कब करोगी तुम?
कर दूँगी जी, समय नहीं मिला था। वैसे भी आपको कल जाना है ना, मैं आज ही सारा प्रेस करने वाली हूँ।
बहुत बढ़िया। एक तो काम नहीं करोगी, ऊपर से झूठ पे झूठ बोलोगी। अगर मैं तुमको याद नहीं दिलाता तो हो जाता मेरे कपड़ों में प्रेस, लेकिन नहीं, झूठ ज़रूर बोलेगी कि मुझे सब याद था। और जरा कमरे को ढंग से रहने लायक कर दो। पागल कहीं की। अच्छा मेरे लिए एक गिलास पानी लेके आओ और फटाफट ये साफ़ करो।
अभी लाई जी।
क्या हुआ बहू, अभी भी तुम पति पत्नी में थोड़ी कहा सुनी हो गई क्या? अरे ये तो चलता ही रहता तुम दोनों के बीच।
आप सही कहती थी माँ जी, इनका रवैया दिन प्रतिदिन और बिगड़ता ही जा रहा है। आपकी बात बिल्कुल सही थी, लेकिन मैं क्या करूँ, मेरे से तो जवाब भी नहीं दिया जाता।
अब तू कुछ मत कर, जो करना है मैं करूँगी मेरे तरीके से, तू चिंता मत कर। हेलो विपिन बेटा, मैं राहुल की मम्मी बोल रही हूँ। बेटा आज राहुल ऑफिस नहीं गया है, आज सब लोग घर पे आ जाना, छोटी सी पार्टी रखी है तुम लोगों के लिए। हाँ बेटा, और जो तुम्हारे दोस्त हो सब लोगों को लेते आना। ठीक है बेटा, मैं इंतज़ार करूँगी तुम लोगों का। अरे राहुल आजा बाहर, तेरे सब दोस्त आए हुए हैं।
अरे आंटी जी, है कहाँ राहुल? आवाज़ भी नहीं आ रही उसकी, आप आवाज़ लगा रहे हो तो आया भी नहीं अभी तक।
अरे बेटा, बैठा होगा कहीं दुबक कर या कुछ काम कर रहा होगा। एक बार में तो उसको कोई चीज़ समझ में आती नहीं है, एक ही काम को बीस बार करता है। उसी को मिटाएगा, उसी को करेगा, उसी को मिटाएगा, उसी करेगा। क्या बोल रही हैं आंटी जी? हाँ सही तो कह रही हूँ, बचपन से ही ऐसा है। स्कूल भी जाता था ना तो एक बार में कोई काम उससे होता ही नहीं था। इतनी डांट पड़ती थी स्कूल में, इतनी डांट पड़ती थी तो भी कभी नहीं सुधरा। घर पे तो मैं मार मार के परेशान हो गई, लेकिन ये लड़का कभी सुधरा ही नहीं। हाँ बेटा, पढ़ाई में तो ये राहुल बहुत ही कमज़ोर था, वो तो किस्मत अच्छी थी जो इतनी अच्छी नौकरी लग गई उसकी। मुझे तो बेटा तुम लोगों के लिए बुरा लगता है, तुम लोग कहाँ पढ़े लिखे होशियार बच्चे, इसको कैसे झेलते होगे।
माँ, ये क्या कह रही हो?
अरे कुछ नहीं कुछ नहीं, आ गया बेटा, देख तेरे दोस्त लोग आए हुए हैं, तेरी बातें ही बता रही थी। अरे बेटा, तुझे आवाज लगाई थी ना तेरे दोस्त लोग आए हैं, तो भी तू खाली हाथ आ गया। अरे उधर से कुछ चाय पानी ले लेता, ले ही आता, तेरे दोस्त लोग कब से तेरा इंतजार कर रहे हैं। सच में बेटा तू कभी नहीं सुधरेगा, बचपन में ही ऐसा निकम्मा था और आज भी ऐसा ही निकम्मा है।
माँ, क्या कर रही हो? मेरे दोस्तों के सामने मेरी कितनी इंसल्ट करोगी?
अरे बेटा, कुछ बोल रहा है क्या तू?
अरे हाँ मम्मी, मेरे दोस्त लोगों के सामने मेरी इंसल्ट क्यों कर रही हो?
अरे क्या मेरे कान में खुसफुसा रहा है, मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रही तेरी बातें। अब जा भी जल्दी से किचन से चाय नाश्ता लेकर आ अपने दोस्तों के लिए। अरे क्या हो गया, ऐसा क्यों मुंह बना रहा है बेटा? ऐसे ही तो तू अपनी पत्नी को सबके सामने इंसल्ट करता है, जब देखो उसको चिल्लाता रहता है। पति पत्नी तो एक होते हैं बेटा, शादी के बाद पति पत्नी का सुख दुख एक हो जाता है, लेकिन तू ये बात तो कभी समझता ही नहीं है। तू जब देखे पत्नी को अपने डांटता रहता है, इंसल्ट करता रहता है, चार लोगों के सामने उसे कुछ भी बोलता रहता है, तो क्या उस बेचारे को बुरा नहीं लगता होगा? अरे उसकी कोई इज्जत नहीं है क्या? और बेटा तू ये क्या करता है, तुझे क्या लगता है कि तू अपनी पत्नी की इज्जत ना करके अपनी इज्जत बना रहा है? अरे भले तेरे मुंह पे लोग तुझे ना बोले, लेकिन पीठ पीछे हर यही लोग यही बोलते हैं कि जो इंसान अपनी पत्नी की इज्जत नहीं कर सकता उसकी खुद की क्या इज्जत होगी। अगर मैं गलत कह रही हूँ ना तो पूछ ले तेरे इन्हीं दोस्तों से, क्या सोचते हैं वो तेरे बारे में। सच सच बोलना बेटा।
हाँ यार, आंटी जी सच बोल रही हैं। उस दिन भी तू भाभी को ऐसे डांटा था ना, तेरे आने के बाद हम लोग यही बातें कर रहे थे कि यार राहुल कैसा हो गया है, अपनी बीवी को, को ऐसे कैसे ट्रीट करता है। अरे उसकी बीवी उसके घर की लक्ष्मी है, अपनी बीवी को इस तरह से कैसे कौन शहर के गलियों में इंसल्ट करता है।
हाँ बेटा, ये बात तो तुझे समझाने के लिए ये सब किया मैंने, क्योंकि सीधे जी तुझे तो ये बातें कभी समझ में आती ही नहीं। मैंने बोल बोल के तो आजमा ही लिया था।
सही कह रही हो मम्मी, मैंने बहुत गलत किया है, मुझे तो माफ़ी मांगनी चाहिए प्रिया से।
राहुल जी, नाश्ते में क्या लाऊं आपके दोस्तों के लिए?
मुझे माफ़ कर दो प्रिया,
क्या हुआ जी, आप माफ़ी किस लिए मांग रहे हैं?
मैंने तुम्हारे साथ बहुत गलत किया है। तुम्हें हमेशा उल्टा सीधा बका है, सबके सामने भी और अकेले में भी, लेकिन कभी तुमने मुझे पलट के जवाब तक नहीं दिया। तुम बहुत अच्छी हो सच में प्रिया, मुझे माफ़ कर दो और आज के बाद तुम्हें शिकायत का कभी मौका नहीं दूंगा।
ये हुई ना बात, मेरे बेटे को तो अक्कल आ गई इतना समझाने के बाद। कहीं आप तो अपने घर में ऐसा नहीं करते। आप अपनी बीवियों की इज्जत कीजिए, वो आपके घर की लक्ष्मी है। और अगर हमारी ये स्टोरी आपको अच्छी लगी हो तो अपनी राय हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। मिलते हैं नए वीडियो में नई कहानी के साथ, तब तक के लिए आप सभी को राम राम। अपना और अपने पूरे परिवार का खूब ध्यान रखिए।